हेलो एवरीवन, आज हम Class 9th की English की ये जो Half yearly Exam का पेपर है इसको सॉल्व करते हैं। आपके फाइनल एग्ज़ाम में भी इसी तरह का पेपर आएगा। पेपर कैसे सॉल्व करना है, कैसे फुल मार्क्स लेके आना है, ये भी आप देखते जाएँगे। देखिए, फर्स्ट यहाँ पर लिया है ये पैसेज। इस पैसेज में अ, पहला क्वेश्चन पूछा गया है, the scientific invention began after the industrial revolution of. तो यहाँ पर लिखा हुआ है इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन ऑफ 1789, तो करेक्ट आंसर आ जाएगा 1789। सेकेंड है the cabin for the pilot is called. यहाँ पर लिखा है cabin is called a cockpit, तो आंसर आ जाएगा यहाँ इसका कॉकपिट। फिर है, अ, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, अ, which of the fall, an aeroplane has an engine that is worked by. तो, अ, पेट्रोल, स्टीम ये पूछे गए हैं ऑप्शन, और यहाँ पर आंसर दे रखा था इसका कि ये पेट्रोल से वर्क करता है। Which of the following is the fastest means of transport. तो शुरुआत में ही दे रखा है कि एरोप्लेन, अ, जो है वो फास्टेस्ट, अ, मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट है। और we are living in the age of, तो शुरुआत में ही लिखा हुआ है we are living in the age of science. अ, सबसे बड़ी बात यह है कि आप ये पैसेज को देखिए ज़रा। अक्सर करके बच्चे सोचते हैं कि पहले क्वेश्चन जो दिए हैं उनके आंसर शुरू के लाइन में मिलेंगे और लास्ट के क्वेश्चंस के लास्ट में मिलेंगे, लेकिन यहाँ ऐसा नहीं है। इसलिए आपको पूरा पैसेज पढ़ना है और ध्यान में रखना है। और जो फिफ्थ क्वेश्चन है उसका आंसर पहली ही लाइन में मिला है, तो यहाँ ये बात को भी ध्यान दिया जाए। नेक्स्ट हम देखते हैं पैसेज मैरी क्यूरी के बारे में है। अ, where did Marie earn his masters degree. तो ये मास्टर्स डिग्री का ये लास्ट में दिया हुआ है और कहाँ से ली है इन्होंने, अ, सोरबन से, ये अ यूनिवर्सिटी इन सोरबन, ठीक है। और इसके आगे के जो क्वेश्चन हैं वो नेक्स्ट पेज पे दिए हुए हैं। मेरी के फादर क्या थे, तो मेरी के फादर प्रोफेसर थे। मेरी, अ, ये जो वर्ड है एक्चुअल में इसका मीनिंग यहाँ पर नहीं दिया हुआ है, ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है क्योंकि देखिए पोलैंड लेफ्ट किया है और सोरोबन आई है, तो इसके बारे में जो जानकारी यहाँ दी है वो, अ, इस दी है she डिफाइंटली लेफ्ट पोलैंड। अब ये वर्ड यहाँ पर फिल इन the blanks में यहाँ के ऑप्शन में नहीं दिया है, तो हमें इसका लेना है सिनोनियम, और जो उसका सिनोनियम है वो है बोल्डली।
फिफ्थ फोर्थ क्वेश्चन है Marie Curie's doctorate was in which academic discipline, किसमें करी उन्होंने? फिजिक्स में करी। और noun form of the word discover का हो जाएगा डिस्कवरी। ठीक है, अब ये जो थर्ड पैसेज हमको दिया है ये है, अ, नोट मेकिंग। और नोट मेकिंग में आप देखिए कि हम सबसे पहले देखते हैं कि जो वर्ड बार-बार आता है या जिसके बारे में बताया गया है, तो ये हम देख रहे हैं कि यहाँ पर इसका टाइटल बन रहा है बायोगैस, क्योंकि बायोगैस को ही सबसे ज़्यादा यूज़ में लाया गया है। ये आपका एक्सट्रैक्ट आ रहा है सिर्फ फोर मार्क्स का, तो इसलिए आप दो ही अगर, अ, बनाते हैं, अ, नोट्स तो भी चलेगा। तो नोट्स में जो हमको मेन पॉइंट दिख रहे हैं वो दिख रहा है कि बायोगैस फ्यूल कैसा है, नॉन पॉल्यूटिंग है, क्लीन है। ये इस तरह से पॉइंट जब मिल जाए ना कॉमा में, तो आप उनको लें तो आपसे जल्दी बन जाएगा। फिर है बायोगैस कैसे प्रोड्यूस होती है। हम अगर तीन बनाते तो ये तीन भी बन सकते थे कि ये मिक्सचर होता है इन सब का। और बायोगैस पर कैसे प्रोड्यूस होती है, तो ये इसमें लिखा हुआ है कि ये एनिमल वेस्ट भी यहाँ मिलता है, है ना। और, अ, शुरुआत में भी दे रखा था, अ, ये देखिए एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन, ये डिग्रेडेशन नॉन पॉल्यूटिंग होता है। और, हम्म, तो ये दोनों चीज़ों से बन सकता है। एक तो ये कैटल डंग से बन सकता है, है ना, और ये इस तरीके से बताया हुआ है, तो आप ये इसको बना सकते हैं। इसमें कोई ज़रूरी नहीं है कि सारी चीज़ें मिलती ही रहें, ठीक है। और ये, अ, जो एप्लीकेशन दी हुई है, एसएलसी की एप्लीकेशन है, एसएलसी की एप्लीकेशन को सी-, सिंपल तरीके से लिखना मैंने आपको बता ही रखा है, उससे सिंपल तो हो ही नहीं सकता और उसमें मार्क्स भी बिल्कुल नहीं कटेंगे। और यहाँ जब हम ऐसे देखते हैं वंडर्स ऑफ साइंस का ऐसे, तो ये ऐसे भी इतना सिंपल है, मेरे चैनल पर उपलब्ध है, जो आप एक बार पढ़ के ही याद कर सकते हैं। यहाँ पर ये जो दिया हुआ है, अ, कैसे फिट और हेल्दी रहना है, इसके बारे में डिस्क्रिप्शन दे रखा है, तो इसको भी आप जो है लिख सकते हैं, अ, we should we should करके लिख सकते हैं। अ, जैसे, अ, ईट हेल्दी लिखा हुआ है, तो अब यहाँ पर क्या लिखेंगे कि we should, अ, अ, सबसे पहले ये वाली जो लाइन है इसको हम कवर कर सकते हैं। How can we keep ourselves fit and healthy, we, we just a minute, हम, हम यहाँ पर लिखेंगे we can keep ourselves fit and healthy by, ये ईट हेल्दी है ना, बाय ईटिंग हेल्दी फूड।
healthy food. ये एक लाइन हो गई। अब बाकी की शुड और uh, जो है ऐसे करके हम लिख देंगे। Don't smoke है ना, तो हम क्या लिखेंगे, वी शुड नॉट स्मोक. फिर रेगुलर चेकअप, तो हम क्या लिखेंगे, we should go for regular checkup, या गो के बजाय विजिट कर सकते हैं फॉर रेगुलर चेकअप। ऐसे करके आपको अगर कोई से भी आते हैं तो आप ये चार पॉइंट दे रखे हैं, तीन नंबर का आता है ये, तीन चार से ज़्यादा पॉइंट नहीं आते हैं। अगर यहाँ पर ये जो डार्क में दिख रहा है सीन, ये एक्सरसाइज के बारे में है, तो हम ये भी इससे लिख सकते हैं कि वी शुड एक्सरसाइज डेली. ठीक है, तो ये एक ध्यान रखना कि अगर आपको पिक्चर कंपोजिशन आ जाए तो आप कैसे लिखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। ये देखिए, the sun rises in the east आएगा, है ना, क्योंकि सन अकेला होता है इसके लिए द आता है। वी डिडंट बाय एनी, क्यों आया एनी, क्योंकि ये नेगेटिव वाक्य है। और इंजीनियर का ई, और इसको पढ़ भी रहे हैं हम ई हिंदी में, इसलिए यहाँ पर आएगा एन, क्योंकि वॉवेल के साथ एन आता है। To watch the movie yesterday, अब चूँकि ये यहाँ यस्टरडे था इसलिए हमने यहाँ पर लिया है वेंट, जो कि पास्ट बताता है। There is not water, water के लिए आएगा मच, क्योंकि मच मात्रा के लिए प्रयोग किया जाता है। They completed their work, they के साथ चूँकि प्लूरल है तो यहाँ पर हेव आएगा। ठीक है, तो ये आपके फिल इन द ब्लैंक्स हो गए। अब हम देखते हैं do as directive, इसको रीअरेंज करके सेंटेंस बनाना है। तो can you give me your pen, ये इसका प्रॉपर सेंटेंस बनेगा। ही वर्कड हार्ड, अब यहाँ पे देखिए बट लगाना है तो बट बिल्कुल बीच में लग जाता है। He worked very hard but he couldn't pass the exam, क्योंकि ये रिजल्ट बता रहा है। और प्रेजेंट इंडेफिनिट, तो अंकित प्लेज हो जाएगा। ये प्लेट था, ये पास्ट इंडेफिनिट था और ये अब प्लेस में हमने प्रेजेंट इंडेफिनिट बना दिया। रोहन स्पीक्स English, तो क्या आ जाएगा, आ, इसको नेगेटिव बनाना है, तो नेगेटिव बनाते में हम क्या ध्यान रखते हैं, देखिए ये स्पीक्स दिया हुआ है तो ये इसका एस निकाल लेंगे और ये हो जाएगा, चूँकि यहाँ पर कोई हेल्पिंग वर्ब नहीं है इसलिए ये हो जाएगा does not speak English. Past continuous, they walked in the dark, तो they were walking in the dark. Ajay is ill, यहाँ पर सिर्फ सो दे रखा है तो सो बीच में आ जाएगा। अजय इल है, बीमार है, इसलिए क्या होगा, so he can't come to school today, तो इसलिए वो जो है he has, वो आज स्कूल नहीं आया है।
अब हम देखते हैं नेक्स्ट ये लिटरेचर के ऑप्शंस क्वेश्चन आंसर्स दे रखे हैं एमसीक्यूज़ हैं ये। देखिए, पहला इसमें पूछा गया है कि where did Tommy find the book तो टॉमी को बुक उसके ही घर में एटिक पर मिली थी। और we can make friend with wind तो हमें क्या बनना होगा? विंड को अपना दोस्त बनाने के लिए स्ट्रांग बनना होगा। और what did grandmother give to Kezia when he was sobbing जब वो रो रही थी तो दादी ने उसे क्या दिया था? हैंकी दिया था। और my childhood के ऑथर कौन है? तो वो हैं A P J Abdul Kalam. और what did Evelyn want to spread through her music तो इसमें कुछ लोग बहुत कंफ्यूज हो रहे हैं। वैसे message of love peace and happiness भी हो सकता था और ये भी हो सकता था music is not difficult for deaf people तो मुझे लगता है दोनों ही आंसर सही हैं, लेकिन जहाँ तक देखें कि सिर्फ म्यूज़िक के बारे में बात नहीं करी है, इसलिए हमने इसका ये आंसर को सही माना है। और what is the bliss for the poet rain on the roof उनको क्या चीज़ अच्छी लगती थी? जब बारिश होती तो कि जॉयफुल मूड में जो है बेड पर पड़े रहना उनको बहुत ही अच्छा लगता था। अब ये एक्सट्रैक्ट दिए हैं लेसन के, ये जो आपके बुक में दिए हुए हैं उस पर ही बेस्ड क्वेश्चन है, पैसेज लिया है और उसी में से क्वेश्चन लिए हैं। तो पहला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है कि आइंस्टीन कितने साल तक बोलना नहीं सीख पाए थे, तो वो टू एंड Half year. Albert के क्लासमेट उन्हें क्या कहते थे? ब्रदर बोरिंग कहते थे। और आइंस्टाइन को कौन से में टॉयज़ खेलना पसंद था? वो मैकेनिकल टॉयज़। ठीक है, अब हम पोएम के एक्सट्रैक्ट देख लेते हैं। पोएम के एक्सट्रैक्ट में ये देखिए, ये पोएम किससे ली गई है? ये रेन ऑन द रूफ से ली गई है। The opposite of the word bliss, bliss का अपोजिट हो जाएगा यहाँ curse. Where do the shadows hover, shadows कहाँ होवर हो रहा है? तो ये यहाँ पर लिखा हुआ है shadows hover over all the starry sphere, तो ऑन स्टेरी स्फेयर्स आ जाएगा। ये क्वेश्चन के इजी आंसर्स देख लेते हैं। टेली बुक क्या होती है? आपको ये बताना है कि टेली बुक क्या होती है, जो बुक स्क्रीन पे होती है। बिस्मिल्लाह खान को अपना ब्रेक कहाँ मिला? वेयर, तो ऑल इंडिया रेडियो में मिला था और वो भी लखनऊ में। Why did Einstein write a letter to Franklin Roosevelt? क्यों लिखा था उन्हें? क्योंकि वो वार्न करना चाहते थे अमेरिका को uh, किसके बारे में? एटम बम के बारे में। अब्दुल कलाम का घर कहाँ था? उनका घर था मॉस्क स्ट्रीट पर और कहाँ? रामेश्वरम में। अब्दुल कलाम अपना फर्स्ट वेजेस कैसे अर्न किया उन्होंने? अपने कज़िन को हेल्प करके। और कैसे हेल्प करते थे वो? जो न्यूज़पेपर के बंडल्स हैं उसको कैच करते थे। लेसन में आपने पढ़ा ही है कि सेकेंड वर्ल्ड वार के समय पे जब उनके रामेश्वरम में ट्रेन का स्टॉपेज बंद हो गया था तो वो बंडल के लिए जो है बीच के स्टेशन पर जाकर न्यूज़पेपर के बंडल पकड़ते थे। Margie, what did Margie write in her diary? Margie ने सिर्फ ये लिखा था, today Tommy found a real book. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
Question twelve, what should we do to make friend with wind? हमको क्या करना चाहिए? अपने आप को स्ट्रांग बनाना चाहिए। ट्रैवलर अपने आप को कहाँ पाता है? In a yellow wood. Yellow wood में हम ये भी बोल सकते हैं कि क्रॉसिंग पर भी आ, मिलता है वो। और सिंगल मेजर मेमोरी कौन सी होती है? उसकी मदर की और उनके लव के बारे में जो वो याद करता है। अब है आ, मेले में बच्चा बहुत सारी चीज़ें चाहता है, वो क्या-क्या चाहता है, और चूँकि ये चाहता है टॉय चाहता है, स्वीट चाहता है, गार्लैंड चाहता है, बैलून्स चाहता है, इसके बारे में लिख सकते हैं। दो कौन सी अजीब बातें हैं जो गुरु और डिसाइपल ने किंगडम ऑफ फूल्स में देखी? एक तो यहाँ था कि लोग रात में तो काम करते थे और दिन में सोते थे, और दूसरा था कि यहाँ पर हर चीज़ की जो है कीमत एक ही थी। अब है हैप्पी प्रिंस जो है सी सी मिस्ट्रेस को क्यों देना चाहता था? वो इसलिए देना चाहता था क्योंकि उसका बच्चा बीमार था, तो वो उसके बच्चे को खाना खिला सके, इसलिए उसने उसको सी मैट्रेस को जो है अपना रूबी भेजा था। Question number fourteen, old kind of school के बारे में क्या मेन चीज़ डिस्क्राइब करी थी टॉमी ने? उसने कहा था कि एक स्पेशल बिल्डिंग होती थी, वहाँ किड्स जाते थे और उनके जो टीचर होते थे वो कैसे होते थे? मेन होते थे, ठीक है। और आइंस्टाइन को वर्ल्ड सिटीजन के रूप में क्यों याद किया जाता है जाएगा? क्यों? क्योंकि उन्होंने यूनिवर्सल पीस पर विश्वास रखते थे। अब्दुल कलाम रामेश्वरम क्यों छोड़ना चाहते थे? वो आगे की पढ़ाई के लिए, फॉर फर्दर स्टडीज़। और इसके लिए उन्होंने उनसे किसने कहा और उनके फादर ने क्या कहा? उनके फादर ने कहा to go away to grow, है ना। खलील गिबरान के फेमस वर्ड्स भी बताए थे उन्होंने। अब देखिए सेंट्रल आइडिया लिखना है रेन ऑन रूफ का। तो रेन में पावर होती है किस चीज़ की? वो हमारे माइंड को भी ठीक कर सकता है और हमारे हार्ट को भी ठीक कर सकता है। कैसे? जैसे वो पृथ्वी को ठीक करता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है इसके और में, विंड क्या क्या करती है? शटर्स तोड़ती है विंडोज़ के, पेपर्स को बिखेर देती है और जो बुक है शेल्फ पे उसको भी गिरा देती है। और ये आपकी सप्लीमेंट्री बुक का क्वेश्चन है कि गुरु के वर्ड ऑफ विस्डम क्या थे? क्या थे कि ये जो सिटी है ये फूल्स की है और उसको कब याद आए उसके, और ये कभी जान नहीं सकेगा कि वो आगे क्या करेंगे, और उसको वो वर्ड्स कब याद आए जब वो उसको फांसी होने वाली थी। अब फांसी क्यों हो रही थी उसको, वो भी बेमतलब के लिए है ना, कि उसने कोई अपराध नहीं किया और तो भी उसको फांसी दे रहे थे, तो उससे अपने गुरु के वर्ड्स याद आए। नेक्स्ट क्वेश्चन है दो प्रेशियस थिंग। ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि हैप्पी प्रिंस की स्टोरी में कौन सी दो ब्यूटीफुल चीज़ें या प्रेशियस कीमती चीज़ें बताई गई हैं। तो दो ब्यूटीफुल चीज़ें हैं, एक तो leaden heart of Happy Prince, Happy Prince का जो हार्ट था वो, और जो डेड सॉलो थी, जो चिड़िया थी उसके लिए। ये दोनों क्यों कीमती थे? क्योंकि ये इन्होंने अपनी ज़िंदगी दूसरों की मदद के लिए कुर्बान कर दी थी। तो ये हमने शॉर्ट में आंसर भी बता दिए, और आपको ऐसे ही शॉर्ट आंसर्स देखने हैं तो आप मेरे चैनल पर चैप्टर वाइज सर्च करके देख सकते हैं, और इसकी प्लेलिस्ट भी बनी हुई है तो आप उस पर भी देख के इसे अच्छे से कर सकते हैं। Okay, thank you students.